Students, here is Seema Sharma. Welcome to my channel. हमारे वीडियोस चल रहे हैं MARKETING से रिलेटेड और MARKETING एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी ब्रॉड भी है। तो इसमें इतने सारे टॉपिक्स इंक्लूडेड हैं और मैंने बहुत सारे वीडियोस आपको दिए भी हैं इससे रिलेटेड। बहुत सारे टॉपिक्स हमारे क्लियर हो चुके हैं। आज का हमारा टॉपिक है BRANDING। BRANDING भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। बच्चों को बहुत मज़ा आता है इस टॉपिक को स्टडी करने में क्योंकि ये एडवर्टाइजमेंट प्रोडक्ट से रिलेटेड है। तो BRANDING क्या होता है आप जानते हैं? कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनकी हम शक्ल या नाम देखकर ही उसे पहचान जाते हैं, हमें कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती। कई बार ऐसा होता है छोटा बच्चा भी उस प्रोडक्ट को देखकर आसानी से पहचान जाता है, उस प्रोडक्ट के कलर को देखकर, उस प्रोडक्ट की डिज़ाइन को देखकर, उसकी पैकिंग को देखकर तुरंत पहचान जाता है, चाहे उसे उस पर लिखा हुआ नेम पढ़ना आता है या नहीं आता है। कैसे पहचानता है वो? BRANDING एक ऐसा प्रोसेस है जो प्रोडक्ट को अदर प्रोडक्ट से आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। यानी किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट को हम अपने कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से कैसे अलग से दिखाएँ, उस पूरे प्रोसेसिंग को हम BRANDING कहते हैं। तो BRANDING के बारे में आज पूरी इन्फॉर्मेशन दूँगी और बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो में आपको, क्योंकि हम सारी बातें एडवर्टाइजमेंट और प्रोडक्ट से रिलेटेड बातें करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन मार्केटर को लेना होता है। One of the most important decision that a marketer has to take in the area of product, क्योंकि प्रोडक्ट के बारे में हम डिसाइड कर रहे हैं। Product is in respect of BRANDING, कि BRANDING से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना होता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि BRANDING एक ऐसा प्रोसेस है जो एक बार करने के बाद कस्टमर को बहुत लंबे टाइम तक आपसे जोड़ के रखता है। इसीलिए BRANDING का प्रोसेस बहुत सोच समझ के मार्केटर इसकी डिसीजन लेता है। He she has to decide whether the firm products will be marketed under a brand name or a generic name, under a brand name or a generic name. अब देखो क्या होता है जेनरिक नेम और क्या होता है ब्रांड नेम। जेनरिक नेम तो क्या हुआ, शूज़ है, तो शूज़ कोई भी शूज़ शूज़ है, उनका क्या जेनरिक नेम क्या है, शूज़ है। कोई भी पेन तो पेन है वो सब, ठीक है। पर हम अपने कॉम्पिटिटर से कैसे अलग दिखाएँ अपने पेन को, या हमारा प्रोडक्ट अगर शूज़ है तो हम अपने प्रोडक्ट को कैसे कॉम्पिटिटर से अलग दिखाएँ। तो जेनरिक नेम क्या होता है, जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट होता है वो उसका जेनरिक नेम है। Generic name refers to the name of the class of the product like shoes, pen, car, television, etcetera. If product were sold by generic name, it would be difficult for the marketer to distinguish their product from the That of competitor. यानी कॉम्पिटिटर से अलग हम अपना प्रोडक्ट दिखा ही नहीं सकते हैं। सारे पेन हैं तो सब पेन ही पेन है, कैसे पता करें कि कौन सा कौन, किस कॉम्पिटिटर ने बनाया है, या हम कंज्यूमर को कैसे बताएँ कि हमारा प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर्ड हुआ है तो हमारे प्रोजेक्ट का प्रोडक्ट का आइडेंटिफिकेशन क्या है। तो ये बताना मुश्किल हो जाता है अगर हम जेनेरिक नेम्स को यूज़ करते हैं। Therefore most market marketers give the name to their products which helps in identifying and distinguishing their products from the competitors product. तो जनरली मार्केटर अपने प्रोडक्ट को कोई स्पेशल नेम दे देता है जिसकी वजह से कंज्यूमर उसके प्रोडक्ट को कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से अलग होकर के आराम से पहचान सकता है, आइडेंटिफाई कर सकता है, ठीक है। इसीलिए हम जेनेरिक नेम यूज़ नहीं करते कि हाँ हम क्या बनाते हैं, फ्रिज बनाते हैं, ओके, और सबके फ्रिज फ्रिज हो जाएँगे। तो कैसे पता करें कि हमारा प्रोडक्ट कौन सा है जो पर्टिकुलर हम सेल कर रहे हैं, कैसे कंज्यूमर को हम अपने ही प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट करें, तो वो बेटा होगा ब्रांड नेम के थ्रू। तो इसीलिए जेनेरिक नेम को हम कंटिन्यूस यूज़ नहीं कर सकते हैं। ब्रांड नेम एक ऐसा नेम होता है जो कंज्यूमर को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है और बताता है कि हमारे कॉम्पिटिटर से हमारा प्रोडक्ट किस तरीके से डिस्टिंग्विश किया जाए, डिफ्रेंशिएट किया जाए और उसको इजीली आइडेंटिफाई करवाते हैं, उसी को ब्रांड कहते हैं। अब देखो ब्रांड की डेफिनेशन क्या है। A brand is the identification of a product. It can be the form of name भी हो सकता है, सिंबल भी हो सकता है, डिज़ाइन भी हो सकता है। यानी ब्रांड में ब्रांड का name, design, symbol, particular colour, particular shape, particular कोई लोगो अगर है तो वो सब कुछ ब्रांड में इंक्लूडेड है, जो उसके प्रोडक्ट को, जो किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट को किसी कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से अलग शो करता है। Surf, Dettol, Nike etcetera, even various symbols such as this, इस टाइप का कोई सिंबल हो एक्सेट्रा, और ऑल्सो the brand. ये सब क्या है, ब्रांड है, ठीक है। सर्फ क्या है बेटा, ब्रांड है। और प्रोडक्ट क्या है, डिटर्जेंट पाउडर है। तो सर्फ किसका नाम है, प्रोडक्ट का नाम नहीं है बेटा, प्रोडक्ट का नाम है डिटर्जेंट पाउडर और सर्फ नाम है ब्रांड का। हम क्या करते हैं, हम शॉप पे जाके बोलते हैं भैया सर्फ देना, कौन सा वाला चाहिए, रिन वाला चाहिए। नहीं नहीं, रिन ब्रांड का नेम है, सर्फ ब्रांड का नेम है, पर प्रोडक्ट क्या है, डिटर्जेंट पाउडर। एक्चुअली हम इतने हैबिचुअल हो जाते हैं किसी पर्टिकुलर ब्रांड के कि हमें असली प्रोडक्ट क्या होता है वही भूल जाते हैं। डेटॉल एक बहुत नोन ब्रांड है। हम किसी भी प्रोडक्ट के लिए कोई भी एंटीसेप्टिक खरीदने जाते हैं तो हम क्या बोलते हैं, डेटॉल देना भैया, चाहे आप सेवलॉन का ले रहे हो पर क्या बोलते हो आप उसको, डेटॉल देना, ठीक है। तो इस तरीके से ब्रांड एक कंज्यूमर की जुबान पे इस तरीके से सेट हो जाता है कि वो असली प्रोडक्ट को भूल जाता है और उसको सिर्फ क्या ध्यान रहता है, सिर्फ ब्रांड का नेम ध्यान रहता है। ओके, तो ब्रांड क्या है? ब्रांड मिक्सचर है। किसका मिक्सचर? ब्रांड के नेम का, साइन का, डिज़ाइन का, सिंबल का, कलर का, इन सारों का जब कॉम्बिनेशन बन जाए तो उस पूरे कॉम्बिनेशन को हम ब्रांड कहते हैं। ओके, अब इस कॉम्बिनेशन में क्या-क्या इंक्लूडेड है? ब्रांड नेम इंक्लूडेड है। The part of brand which can be spoken in, in is called brand name. जिस पार्ट को हम बोल सकते हैं, ब्रांड के जिस पार्ट को हम बोल सकते हैं, can be spoken is called brand name. In other words we can say it the verbal part of the brand. Brand का वर्बल पार्ट जो होता है वो क्या होता है? ब्रांड नेम होता है। डेटॉल वर्बल पार्ट है, सर्फ वर्बल पार्ट है। ओके, तो इसको क्या बोलेंगे? ब्रांड नेम बोलेंगे। अब सेकंड देखो, ब्रांड में क्या इंक्लूडेड है? Brand mark. Okay, special sign जो होता है वो ब्रांड मार्क होता है। The part of brand which can not be spoken, जिसको हम बोल तो नहीं सकते, but can be recognise is known as brand name, पर हम उसको देखकर पहचान सकते हैं। क्या क्या पहचान सकते हो? देखो, Maharaja Singh of Air India, Air India का महाराजा बना हुआ होता है ना, साफा पहना हुआ, अच्छा सा सुंदर सा, और बड़ी बड़ी मूछें होती है, तो उस महाराजा को देखकर हम क्या पहचान लेते हैं? हाँ भाई ये एयर इंडिया की फ़्लाइट है। तो ये क्या है? ये ब्रांड मार्क है बेटा, इसको हम वो, वो, बोल नहीं सकते, ठीक है, ये स्पोकन में यूज़ नहीं होता, बट ये एक ऐसा पार्ट होता है जिसको हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं देख करके। Pepsi sign of red and blue ball, Pepsi का साइन कैसा होता है? ऐसे बॉल सी बनी हुई होती है और उसमें रेड और ब्लू का साइन बना होता है। Nike sign of arrow, Nike का साइन कैसा बना रहता है? ऐसे एरो टाइप का साइन बना रहता है। ओके, तो उससे आप आइडेंटिफाई कर लेते हो ना कि भाई ये नाइकी का प्रोडक्ट है। तो इस तरीके से ये ब्रांड मार्क होते हैं जिन मार्क को देखकर हम इजीली प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब देखो ट्रेडमार्क, बहुत important topic. A part of the of brand which is given, ध्यान रखना, part of brand not brand mark, part of brand which is given legal protection is called trademark. यानी आपके ब्रांड का चाहे उसमें नेम हो, चाहे उसमें सिंबल हो, चाहे उसमें कोई डिज़ाइन हो, सब कुछ इंक्लूडेड है। इसके जिस भी पार्ट को हम अपने नाम से रजिस्टर्ड करवा लेते हैं, यानी जिसकी लीगल प्रोटेक्शन हमको मिल जाता है, लीगल राइट हमको मिल जाता है, उसको हम ट्रेडमार्क कहते हैं। A part of brand which is given legal protection is called trademark. No the firm can use the name और sign for which company get legal protection. हमने अगर उसे अपने नाम से रजिस्टर्ड करवा रखा है तो लीगली कोई भी उसको कॉपी नहीं कर सकता है, उस नेम को या साइन को कोई भी यूज़ नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ब्रांड नेम और ब्रांड मार्क का वो पार्ट जो आपने अपने नाम से लीगली रजिस्टर्ड करा रखा है, which part is called trademark. Okay, ध्यान रखना इस चीज़ का क्वेश्चन आता है, एमसीक्यूज में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है the part of brand which can be spoken is called, तो आपको बताना है brand name. The part of brand which can not be spoken but can be recognise is called brand mark, ठीक है। फिर पूछा जा सकता है brand, a part of brand which is given legal protection is called trademark. Okay, तो इस तरीके से तीन एमसीक्यूज इंपॉर्टेंट बनते हैं, आपसे पूछे जा सकते हैं, और इवन आपकी प्रोजेक्ट फाइल भी इससे रिलेटेड बनती है तब भी ये क्वेश्चन पुटअप होते हैं, तो आपको ध्यान से ये चीज़ें स्टडी करनी है। ओके, तो ये क्या था आपका, इन सब चीज़ों को डिसाइड करना is called BRANDING, यानी BRANDING एक प्रोसेस हो गया जिसमें आप अपना पूरा ब्रांड डिसाइड करते हैं और उस ब्रांड में आपका ब्रांड का नेम, आपके ब्रांड का मार्क, चाहे उसमें कोई डिज़ाइन हो, चाहे उसमें कोई सिंबल हो, चाहे उसमें कुछ भी स्पेशल हो, वो सब कुछ आपके ब्रांड में इंक्लूडेड है। और आपका आपके ब्रांड को कम्प्लीटली रेडी करना, फाइनलाइज करना, डिसीजन लेना is called BRANDING. अब ये देखो ये क्या है, क्या है ये, ब्रांड नेम है कि ब्रांड साइन है, बताओ, ठीक है, बताओ क्या है ये, ये ब्रांड मार्क है, ठीक है। एशियन पेंट पे आपने ये इस तरीके का बॉय देखा होगा, ठीक है, ब्रश उसकी हाथ में होती है, इसको बोलते हैं गट्टू। एशियन पेंट के हर बॉक्स पे बना हुआ होता है, तो ये उसका ब्रांड मार्क है। एशियन पेंट लिखा हुआ देखने की ज़रूरत ही नहीं है, इस सिर्फ इस गट्टू को देख करके हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एशियन पेंट्स का प्रोडक्ट है। डेविल ऑफ ओनिडा, ये किस पे बना होता है? ओनिडा के हर प्रोडक्ट पे डेविल बना होता है, तो आप इस डेविल को देखकर इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये ओनिडा का प्रोडक्ट है। तो इस तरीके से ये क्या है, ये ब्रांड मार्क है, यानी पिक्चर हो सकता है, ब्रांड मार्क का पार्ट पिक्चर भी हो सकता है। तो इस तरीके से ये पिक्चर प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करते हैं और ये ब्रांड मार्क होते हैं। चलो अब देखते हैं कुछ जेनरिक नेम और कुछ ब्रांड नेम। जेनरिक नेम है शू, क्या है? शू, ठीक है। शूज़ आपने देखे ना, जेनरिक नेम आपका क्या है? शू, इसका शू है। पर अगर इसमें ब्रांड डाल दे तो रिबॉक के शूज़, वुडलैंड के शूज़, बाटा के शूज़, तो बाटा, वुडलैंड और रिबॉक क्या है? ब्रांड नेम्स है। बट जेनरिक जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है वो क्या है?
शूज़ है। सेकंड देखो पेन, पेन में ब्रांड नेम क्या हो सकते हैं? पार्कर हो सकता है, रोटोमैक हो सकता है, सैलो हो सकता है। कार की बात करें तो कार जेनरिक नेम है, पर उसमें बीएमडब्ल्यू है, होंडा है, ये क्या होगा? इसका ब्रांड नेम होगा। ट्यूबलाइट जेनरिक नेम है और इसमें अगर स्पेशल ब्रांड का नाम बात करें तो फिलिप्स ब्रांड का नाम है, हैवल्स ब्रांड का नाम है। वॉशिंग मशीन की बात करें तो वॉशिंग मशीन जेनरिक नेम है प्रोडक्ट का, एलजी ब्रांड है, सैमसंग ब्रांड है। रेफ्रिजरेटर जेनरिक नेम है प्रोडक्ट का, और एलजी का रेफ्रिजरेटर ला रहे हैं हम या वर्लपूल का ला रहे हैं तो वो क्या है? वो ब्रांड नेम है। लास्टली टेलीविज़न, टेलीविज़न क्या है बेटा? जेनरिक नेम है। आपको ध्यान रखना है जेनरिक नेम क्या होते हैं और ब्रांड नेम क्या होते हैं। तो अगर हम जेनरिक नेम में टेलीविज़न परचेज कर रहा, करके ला रहे हैं तो कौन सा वाला पसंद करोगे? सोनी लेकर आओगे, एलजी लेकर आओगे, वीडियोकॉन लेकर आओगे? तो ये तीनों क्या है? ये तीनों ब्रांड नेम है। ओके, और जेनरिक नेम क्या है? टेलीविज़न। तो आज हमने स्टडी की BRANDING की, बहुत ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग टॉपिक था, अच्छे से समझ आ गया होगा। BRANDING एक ऐसा प्रोसेस जिसमें brand name, brand mark, design वगैरह सब कुछ इंक्लूडेड है, और आपके ब्रांड का ऐसा पार्ट जिसको आप रजिस्टर्ड करवा लो या जिसके लिए आपको लीगल प्रोटेक्शन मिल जाए, उस पार्ट को ट्रेडमार्क कहते हैं। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा, अगर समझ आया और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपने वीडियो अभी पहली बार देखा है या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.